नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं Pulse Vital sign का topic है, बहुत ही इंपॉर्टेंट topic है नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। Pulse क्या होता है, कॉमन जो है Pulse चेकिंग साइट कौन कौन सी होती हैं, फिर इसके Terminology पढ़ेंगे कि डिफरेंट टाइप की जो है Pulse कौन कौन सी होती है, Pulse हम जो है जो है कैसे पता लगा सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और डिस्क्रिप्शन में जो है Telegram ग्रुप का लिंक मिलेगा तो उसको जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो Pulse क्या है? Pulse अगर सिंपल वर्ड में बोलें तो Pulse जो है वो हार्ट बीट है। हार्ट जब बीट करता है तो उसी को डिनोट करता है Pulse, क्योंकि जब हार्ट जो है कॉन्टैक्ट करता है तो उसमें से जो है ब्लड निकलता है, जो कि जो है एरोटा के माध्यम से डिफरेंट डिफरेंट आर्टरीज जो हैं उसमें चला जाता है। तो जब ब्लड निकलता है तो जो आर्टरी जो है वो एक्सपेंड होती हैं, ठीक है। तो उसी एक्सपेंड को जब हम चेक करते हैं तो जब एक एक्सपेंशन होता है आर्टरी में तो उसको हम मानते हैं एक हार्ट बीट, एक Pulse, ठीक है, हार्ट रेट, ठीक है। तो एक मिनट में कितनी बार जो है हार्ट ने बीट किया, कितनी बार कॉन्ट्रैक्ट हुआ, उसी को डिनोट करती है Pulse, जो कि हम जो है पता लगाते हैं किसी भी आर्टरी के रिकॉइलिंग से, उसके एक्सपेंशन से, ठीक है। वो कितनी बार एक्सपेंड हुआ है वो ही उसकी क्या है, हार्ट रेट है, Pulse है, बीट है, हार्ट बीट है, ठीक है। तो जो भी हार्ट के द्वारा ब्लड पंप करने पे जो अल्टरनेटिव जो एक्सपेंशन और जो रिकॉइल होता है किसी भी आर्टरी में, वही होता है क्या, Pulse. और ये कब मिलता है हमें, जब लेफ्ट वेंट्रिकल जो है कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो जो है वो स्ट्रोक वॉल्यूम जो है वो निकालता है सेवेंटी एम एल जो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। तो सेवेंटी एम एल जो ब्लड निकला है जब वो आर्टरी में बहता है तो वो आर्टरी जो है वो एक्सपेंड होती है, ठीक है। तो उसी एक्सपेंड को जो है हम पता लगाते हैं और कहते हैं उसको क्या, Pulse कहते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट जो है Pulse चेकिंग साइट है कि हम जो है Pulse कहाँ कहाँ से अपनी बॉडी में चेक कर सकते हैं। तो हम पढ़ेंगे हेड टू टो, ठीक है, याद करने में इजी रहेगा। तो सबसे पहले जो है Pulse चेकिंग साइट वो है टेम्पोरल आर्टरी। टेम्पोरल आर्टरी जो है वो एंटीरियर टू ईयर होती है, जो कि डिवाइड हो जाती है आगे जाके एंटीरियर और पोस्टीरियर जो है आर्टरी में, ठीक है। तो यहाँ से हम जो है Pulse जो है वो पता लगा सकते हैं। तो पहला जो है वो है टेम्पोरल आर्टरी। तो देखो यहाँ पे जो है एंटीरियर टू the year ये इधर से निकलती है। तो यहाँ अगर हम फिंगर रखें और इसको महसूस करें तो ये हमें महसूस होती है, ठीक है। तो जब हार्ट बीट करेगा तो हमें Pulse यहाँ मिलेगी, क्योंकि आर्टरी जो है वो एक्सपेंड होगी जब उसमें ब्लड बहेगा, जब कॉन्टैक्ट वो करेगी, ठीक। नेक्स्ट अपने साइट जो है वो है carotid artery, side of the neck जो है वहाँ प्रेजेंट होती है। कौन सी है, carotid artery. Side of neck means ये यहाँ जो है यहाँ प्रेजेंट होती है, यहाँ फील करते हैं। तो शोक और कार्डियक अरेस्ट में जो है कॉमनली हम जो है कैरोटिड आर्टरी जो है वो चेक करते हैं। सीपीआर आपने पढ़ा होगा, तो सीपीआर जो है उसके लिए अडल्ट और जो चाइल्ड जो होते हैं अबोव वन ईयर जो है वहाँ पे हम चेक करते हैं कौन सी, कैरोटिड आर्टरी जो है वो चेक करते हैं। हालांकि चाइल्ड में जो है हम फ्यूमरल भी करते हैं साथ में, ठीक है, बट अडल्ट में जो है, अडल्ट में तो कौन सी करते हैं, वो है कैरोटिड आर्टरी। दोनों साइड जो है वो प्रेजेंट होती है, जो कि आगे जाकर डिवाइड हो जाती है एक्सटर्नल क्या कैरोटिड आर्टरी में और इंटरनल कैरोटिड आर्टरी में, ठीक है। तो ये देखो ये, ये कॉमन कैरोटिड जो है आर्टरी है जो कि डिवाइड हो गई है एक्सटर्नल और इंटरनल में जो है डिवाइड हो गई है। तो कहाँ प्रेजेंट होती है, साइड ऑफ the neck जो है हम उसको चेक करते हैं। तो शॉक और जो कार्डियक अरेस्ट के जो पेशेंट हैं, मीन्स जब हम सीपीआर के लिए जब हम रेडी रहते हैं, जब हम सीपीआर करते हैं तो सबसे पहले जो है कैरोटिड आर्टरी जो है उसकी पल्सेशन हमें चेक करनी होती है। मिनिमम जो है फाइव सेकेंड के लिए और मैक्सिमम जो है वो होती है कितनी, टेन सेकेंड के लिए। नेक्स्ट साइट है अपनी ब्रेकियल। हम थोड़ा नीचे आ गए हैं और पहले हमने पढ़ी टेम्पोरल, नंबर दो हमने पढ़ी कौन सी, कैरोटिड, अब हम आ गए हैं ब्रेकियल। तो देखो यहाँ पे एल्बो में जो है, एल्बो में प्रेजेंट होती है, एंटीक्यूबिटल जो फोसा है यहाँ पे प्रेजेंट होती है, यहाँ से स्टार्ट होती है। और जब हम ब्लड प्रेशर चेक करते हैं तो वो इसी आर्टरी का जो है ब्लड प्रेशर होता है, इसी आर्टरी का जो है ब्लड प्रेशर भी हम चेक करते हैं। तो देखो यहाँ प्रेजेंट होती है, ये देखो ये वाली है ब्रेकियल आर्टरी, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेकियल आर्टरी जो कि आगे जाकर डिवाइड हो जाती है कौन सी, रेडियल आर्टरी में और अल्नर आर्टरी में, ठीक है। तो थंब साइड जो होती है वो होती है रेडियल आर्टरी और इसी साइड में अपनी कौन सी होती है, रेडियल बोन होती है, यहाँ पे अल्नर बोन होती है, ठीक है। तो रेडियल बोन जो है उसके साइड में कौन सी होगी, रेडियल आर्टरी, और अल्नर बोन के साइड में कौन सी होती है, अल्नर आर्टरी, ठीक है। तो और इसके ऊपर जो कौन सी है, ब्रेकियल आर्टरी, वो ही दो, दो में डिवाइड होती है और बनाती है रेडियल और ब्रेकियल। तो नंबर तीन पे आती है ब्रेकियल आर्टरी। ब्रेकियल आर्टरी जो है हम इन्फेंट में जब हम सीपीआर करते हैं, ठीक है, तो उस समय हम चेक करते हैं कौन सी आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी की पल्सेशन जो है हम चेक करते हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है ये क्वेश्चन है कि बच्चों में जो है इन्फेंट जो हैं, ठीक है, इन्फेंट जो हैं उनमें हम चेक करते हैं ड्यूरिंग सीपीआर कौन सी आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी, ठीक है। नेक्स्ट कौन सी साइट है अपनी, वो है रेडियल आर्टरी। तो साथ में मैंने बता दिया है रेडियल आर्टरी ये होती है यहाँ पे in the wrist base of the thumb. तो ये थंब जो है इसके बेस पे यहाँ पे, यहाँ पे हम जो है वो चेक करते हैं कौन सी आर्टरी, रेडियल आर्टरी जो है वो चेक करते हैं। ये कॉमनेस्ट साइट है एक Pulse चेक करने की। सबसे पहले जब भी हम जाते हैं किसी भी हेल्थ क्लिनिक में, हॉस्पिटल में, ठीक है, किसी डॉक्टर के पास, तो सबसे पहले अगर उसको Pulse चेक करनी होती है तो वो सीधा अपना हाथ यहीं रखता है, चाहे राइट हो चाहे लेफ्ट हो। तो कॉमन साइड जो है Pulse चेकिंग की वो कौन सी है अपनी, रेडियल आर्टरी। तो देखो यहाँ पे थंब साइड में जो होगी वो रेडियल होगी और जो है अपनी लिटिल फिंगर साइड जो होगी वो कौन सी होगी, अल्नर आर्टरी जो है वो होती है।
नेक्स्ट है फिमोरल आर्टरी, ठीक है, और नीचे चलते हैं ग्रोइन एरिया में जो है हम चेक करते हैं कौन सी आर्टरी, फिमोरल। तो बच्चे जो होते हैं अबोव वन ईयर इन्फेंट से अबोव जो हैं उनमें हम सीपीआर के समय जो है चेक करते हैं और बच्चों में जो है ये चेक की जाती है मोस्ट ऑफ, ठीक है। तो लेग सर्कुलेशन जब हम देखते हैं, ठीक है, एक लेग में जो है प्रॉपर सर्कुलेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उस समय हम चेक करते हैं कौन सी, फीमोरल आर्टरी। तो ये हमने जो है पांचवी अपनी कॉमन साइट थी जहाँ पे हम जो है Pulse जो है वो चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है पॉप्लिटल आर्टरी। उससे अगर नीचे चलते हैं तो जो पॉप्लिटल फोसा जो है बैक ऑफ द नी, वहाँ हम चेक करते हैं कौन सी पॉप्लिटल, जो पॉप्लिटल आर्टरी की जो Pulse जो है वो हम चेक करते हैं कहाँ होती है, सिचुएटेड कहाँ होती है, पॉप्लिटल फोसा में, बैक ऑफ द नी, ठीक है। तो ये अपनी जो है छठवीं साइट हो गई है जहाँ से हम Pulse जो है वो ले सकते हैं, चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है पोस्टीरियर टिबियल आर्टरी, बिहाइंड या बिलो द मीडियल मेलियोलस जो होता है उसके पीछे देखो यहाँ पे ये जो पॉप्लिटल आर्टरी जो हमने अभी पढ़ा, ठीक है, पॉप्लिटल आर्टरी जो है वही आगे जाके बनाती है टिबियल। तो टिबियल में जो है दो बनती हैं, पोस्टीरियर और एंटीरियर टिबियल आर्टरी, ठीक है। तो एंटीरियर जो है वो तो टिबियल बोन के एंटीरियर होती है और जो पोस्टीरियर जो है वो जो है टिबियल बोन जो है उसके पोस्टीरियर साइड होती है। तो यहाँ से भी हम जो है Pulse चेक कर सकते हैं, हालांकि कॉमनली करते नहीं हैं। कॉमनली जो है जैसे कि हम जो है कौन सी चेक करते हैं, रेडियल, और ड्यूरिंग शॉक या जो है कार्डियक अरेस्ट के टाइम जो है मोस्टली हम चेक करते हैं कौन सी होती है, कैरोटिड। और बच्चों में अगर देखना हो तो कौन सी हम करते हैं, या तो फिमोरल देख सकते हैं या फिर ब्रेकियल देख सकते हैं, वो डिपेंड करेगा एज ग्रुप पे, किस एज ग्रुप का है चाइल्ड। नेक्स्ट है डोर्सल पेडिस या फिर पेडल Pulse, ये अपनी लास्ट जो Pulse है, ठीक है, छोड़ के एपिकल को। तो देखो यहाँ पे जो है ये है डोर्सल पेडल्स आर्टरी, ठीक है, anterior of the foot, foot जो है उसके जो है मीडियम जो यहाँ पे जॉइंट होता है, एंकल जो जॉइंट होता है वहाँ पे ये प्रेजेंट होती है। आप भी अपने पैर पे हाथ रख के चेक कर सकते हैं कौन सी आर्टरी है, कौन सी Pulse है, वह है dorsal pedis pulse, pedal pulse भी हम इसको कहते हैं, ठीक है। डोर्सल पेडिस आर्टरी जो है उसकी ये Pulse है। नेक्स्ट है Apical pulse. Apical pulse जो है वो किसी आर्टरी की नहीं होती, ये खुद हार्ट की Pulse होती है कि हार्ट जब बीट करता है तो यहाँ पे जो है हम जो है स्टेथोस्कोप या फिर अपना ये क्या पाल हाथ जो है पाम जो है वो रख के जो है फील करते हैं क्या Pulse. इसको हम सेंट्रल Pulse भी बोलते हैं। Over the apex of heart, heart जो है उसके अपेक्स पे हमें जो है ये Pulse जो है वो चेक करते हैं। कॉमनली यूज्ड ये चाइल्ड बिलो थ्री ईयर के, बिलो थ्री ईयर के जो जो चाइल्ड हैं उनमें हम कॉमनली जो हैं यूज करते हैं, क्योंकि मोस्ट कॉमन एक्सेप्ट सीपीआर की बात हो रही है यहाँ पे। सीपीआर में जो है हम क्या करेंगे, ब्रेकियल करेंगे below one year, above one year जो है हम करते हैं कौन सी, या तो फिमोरल या फिर ब्रेकियल, ठीक है। पॉइंट ऑफ मैक्सिमम इम्पल्स की पॉइंट ऑफ मैक्सिमम इम्पल्स है, मैक्सिमम इम्पल्स जो है वो हमें यहीं जनरेट होती है, यहीं सुनाई देती है, यहीं फील होती है। मैक्सिमम Pulse जो हम बात करें तो वो यहीं फील होती है, क्योंकि जब हार्ट कॉन्टैक्ट करता है, ठीक है, तो उस समय ये फील होती है। तो देखो यहाँ पे जो है, यहाँ पे दो जो है राउंड बने हुए हैं, ठीक है, ये है, यहाँ लिखा हुआ है फोर्थ और यहाँ लिखा हुआ है फिफ्थ। तो ये क्या है, ये इंटरकोस्टल स्पेस है, ठीक है, क्योंकि देखो ये अपनी फर्स्ट रिब हो गई, ये अपनी सेकंड रिब है, ये अपनी रिब नंबर थर्ड है, ये अपनी रिब नंबर फोर्थ है, ये अपनी रिब नंबर फाइव है और ये अपने रिब नंबर सिक्स है, ठीक है। तो जो भी रिब होती हैं उनके बीच में स्पेस होता है, ठीक है, उनको हम बोलते हैं इंटरकोस्टल स्पेस, ठीक है। कोस्टल जो भी हैं, रिम्स जो भी हैं, उनके बीच में स्पेस जो है उसको हम कहते हैं क्या, इंटरकोस्टल स्पेस। तो देखो पहली और दूसरे के बीच में जो स्पेस है वो है फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, ये वाला जो है वो सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस, ये वाला थर्ड, ये वाला फोर्थ और ये वाला फिफ्थ, ठीक है। तो बच्चे जो होते हैं उनमें हम जो भी Apical pulse check करते हैं, मिड क्लेविकुलर लाइन जो है हमेशा चेक की जाती है कि देखो ये यहाँ पे बोन है कौन सी, क्लेविकल, ये वाली जो बोन है वो क्लेविकल बोन है। तो क्लेविकल बोन का अगर मिड देखें तो ये वाला है, तो यहाँ से एक सीधी लाइन जब हम ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो मिड क्लेविकल क्या लाइन में और स्पेस कौन सा, fourth intercostal space, means rib number four और रिब नंबर फाइव के बीच जो है हम चेक करते हैं Apical pulse. अडल्ट में जो है हम चेक करते हैं कहाँ पे, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, मीन्स रिब नंबर फाइव और सिक्स का बीच का जो स्पेस है मिड क्लेविकुलर लाइन पे, जहाँ पे हम चेक करते हैं क्या, Apical pulse. तो देखो करैक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं Pulse के। Pulse जो है क्या रेट होती है, क्या रिदम होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं रेट, कि रेट जो है वो इंडिविजुअल जो है किस एज ग्रुप का है उसके ऊपर डिपेंड करती है कि उसकी Pulse जो है वो कितनी होगी। और Pulse जो है हम हमेशा देखते हैं वन मिनट काउंट, कि वन मिनट जो है एक मिनट में कितनी Pulse आ रही है वो उसका Pulse नंबर होगा, ठीक है। तो before birth means during gestation जो है one forty to one sixty beat per minute होती है, कि इतनी बार जो है वो हार्ट जो है पंप करता है, ठीक है, बीट करता है। एट बर्थ जो है one thirty to one fifty beat per minute जो है वो हम मानते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इन्फेंट जो है उनमें वन ट्वेंटी अगर एग्जैक्टली देखें तो रेंज में देखें तो one fifteen to one thirty beat जो है एक बार हार्ट जो है वो बीट करता है, ठीक है। और अडल्ट जो हम देखें एग्जैक्टली हम मानते हैं कितनी सेवेंटी टू, और रेंज में देखें तो सिक्सटी टू हंड्रेड बीट जो है पर मिनट इसकी रेट होती है। तो Pulse जो है अडल्ट में कितनी होती है, सिक्सटी टू हंड्रेड, इन्फेंट में जो है वो होती है वन ट्वेंटी और बर्थ पे जो है वन थर्टी, एक एग्जैक्ट माने तो, बाकी रेंज जो है वो इसके अकॉर्डिंग होगी।
नेक्स्ट बात करते हैं हम रिदम की। रिदम का मतलब है रेगुलरिटी, कि जो Pulse, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम ये माने कि पॉइंट एट सेकेंड का डिफरेंस अगर हर Pulse में आए, ठीक है, या फिर ये मान लो कि उसकी थोड़ी Pulse कम है, ये मान लो कि सिक्सटी टू ही है, ठीक है, तो ये मान लो कि फॉर एग्जांपल पॉइंट नाइन सेकेंड से एक बीट आ रही है, तो पॉइंट नाइन सेकेंड से सारी बीट जो हैं वो आ रही हैं कि नहीं, वो उसकी होगी क्या रेगुलरिटी, कि रेगुलर उनके बीच में जो इंटरवल जो है वो बराबर है कि नहीं। तो रिदम जो है वो हम कहते हैं किसको, रेगुलरिटी को हम क्या कहते हैं, रिदम कहते हैं। तो रिदम में जो है हमें डिसरिदमिया देखने को मिलता है जब रिदम जो है इरेगुलर होती है, या रिदम में जब वेरिएशन देखने को मिलता है, एक बीट जल्दी आ रही है, एक बीट जो है लेट आ रही है, या फिर जो है हर रिदम का, हर जो Pulse है उसका जो इंटरवल जो है वो अलग-अलग है, तो उसको हम कहते हैं डिसरिदमिया, ठीक है। रिदमिया क्या मतलब है? रिदमिया का मतलब है कि रेगुलर इंटरवल पे बीट आ रही है, रेगुलर इंटरवल पे Pulse जो है वो आ रही है, लेकिन अगर जो ये इंटरवल अगर इरेगुलर हो जाए तो उसको हम कहते हैं क्या, डिसरिदमिया। नेक्स्ट है वॉल्यूम, कि Pulse जो है, आर्टरी जो है वो कितनी फुल हो रही है, उसमें वॉल्यूम कितना आ रहा है, वो इसकी होगी क्या, वो वॉल्यूम जो है, फुलनेस जो आर्टरी जो है उसको हम कहते हैं। तो देखो जब वॉल्यूम वहाँ पे कुछ भी नहीं हो, हमें फील ही नहीं हो रहा, तो उसको हम ज़ीरो जो काउंटिंग देते हैं। अगर जो है Pulse डिमिनिश्ड है कि मतलब फील तो हो रही है बट वीक है, ठीक है, तो वो होती है वन प्लस। नॉर्मल अगर, अगर Pulse फील हो रही है कि हाँ इसके में जो है वॉल्यूम भी अच्छा है और एक ये जो है बिल्कुल नॉर्मल Pulse है, ठीक है, कि फुलनेस जो है वो ज़्यादा नहीं है, उसमें ब्लड जो आ रहा है वो ज़्यादा नहीं है, एक नॉर्मल फ्लो जो है वो मेंटेन है, तो वो होगा क्या, normal plus two. Full strong, full strong का मतलब है कि ज़्यादा है, ठीक है, बट ऐसा नहीं है कि ऐसा ऐसा मतलब हमें महसूस हो रहा हो कि अभी ये जो है फट जाएगा, ठीक है, तो वो चीज़ है कौन सी, फुल स्ट्रॉन्ग प्लस थ्री। और बाउंडिंग Pulse का मतलब है कि हमें बहुत ज़्यादा वॉल्यूम जो है वहाँ पे फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि अभी जो है ये रप्चर हो जाएगी, तो वो होता है नंबर फोर, कौन सा, बाउंडिंग Pulse, ठीक है, जिसको कि हम नंबर देते हैं प्लस फोर। नेक्स्ट है टेंशन। टेंशन का मतलब है कि दबाने पे वो जो है कैसी महसूस हो रही है। एक आर्टरी को अगर हम कंप्रेस करें, ठीक है, तो वो इजीली कंप्रेस हो रही है या नहीं हो रही, ठीक है। तो जो है टेंशन जो है वो या तो हाँ तो हाई टेंशन की Pulse हो सकती है या फिर लो टेंशन Pulse हो सकती है। हाई टेंशन Pulse का मतलब है कि जब हम एक आर्टरी जहाँ से हम Pulse चेक कर रहे हैं तो उस आर्टरी को अगर हम कंप्रेस करें तो वो इजीली कंप्रेस नहीं हो, तो उसको हम कहेंगे फुल टेंशन। और अगर वो इजीली कंप्रेस हो रही है तो वो है क्या, लो टेंशन, ठीक है।
नेक्स्ट हम हम आ गए हैं टर्मिनोलॉजीज पे, ठीक है, कि जो Pulse जो है उसकी एबनॉर्मलिटीज़ क्या क्या होती हैं, ठीक है, Pulse के वेरिएशन क्या क्या होते हैं, किस किस टाइप की Pulse जो है वो हमें देखने को मिलती है। तो पहला है Pulse डेफिसिट, नाम से ही है कि डेफिसिट मीन्स कमी है, ठीक है, कि देखो Pulse जो है वो जनरेट होती है जब हार्ट बीट करता है, ठीक है, हार्ट पंप करता है, तो हार्ट जब पंप करे तभी हमें जो है वही ब्लड यहाँ सर्कुलेट होता है पूरी बॉडी में, ठीक है। तो जब हम Apical pulse check कर रहे हैं और जब रेडियल Pulse चेक कर रहे हैं तो हो सकता है कि एक बीट हार्ट ने तो पंप किया बट वो जो है ब्लड जो है पूरा यहाँ पहुँचा ही नहीं, तो जो है जो यहाँ हमें फील हुई बीट वो यहाँ फील नहीं होगी। तो Apical pulse और रेडियल Pulse में जो डिफरेंस आता है उसको हम कहते हैं क्या, Pulse डेफिसिट। कि Pulse डेफिसिट जो है वो क्या होगा कि Apical pulse जो आएगा, Apical pulse में से रेडियल Pulse हम माइनस करेंगे तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी Pulse डेफिसिट, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो है Apical pulse हमारी 75 है लेकिन रेडियल Pulse हमें 72 ही फील हुई है, तो 3 जो है वो क्या होगा, इसका Pulse डेफिसिट होगा, ठीक है। Apical pulse और रेडियल Pulse में जितना डिफरेंस आता है वो क्या कहलाता है, Pulse डेफिसिट कहलाता है। नेक्स्ट आ गए हैं हम नंबर 2 पे, इंटरमिटेंट Pulse. इंटरमिटेंट Pulse का मतलब है कि रेगुलर इंटरवल पे बीट जो है वो मिस होती है। फॉर एग्जांपल 4 बीट रेगुलर आ रही है, उसके बाद में एक जो है वो मिस हो गई, फिर 4 रेगुलर है, फिर एक मिस हो गई, फिर एक मिस हो गई, फिर 4 रेगुलर है, फिर एक मिस हो गई, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं इंटरमिटेंट Pulse, कि एक कंटिन्यूअस इंटरवल पे हार्ट बीट जो है वो स्किप होती है या फिर मिस होती है, तो वो कहलाता है क्या, इंटरमिटेंट Pulse. नंबर 3 आ गए हम डाइकोर्टिक Pulse. डाइकोर्टिक Pulse का मतलब है कि हार्ट जो है वो तो एक ही बार बीट कर रहा है ना, हार्ट एक दो बार तो नहीं करता ना एक बार में, ठीक है। तो हार्ट बीट जब होता है, एक हार्ट बीट जब होती है तो हमें दो Pulse महसूस होती है, तो वो कंडीशन है क्या, डाइकोर्टिक Pulse. डाइकोर्टिक Pulse क्या है कि वन हार्ट बीट में, वन हार्ट बीट में हमें जो है दो Pulse देखने को मिले, दो Pulse हमें फील करने को मिले, तो वो कहलाएगा डाइकोर्टिक Pulse, ठीक है। नेक्स्ट है वाटर हैमर Pulse या कोरिगोन Pulse या फिर कोलैप्सिंग Pulse, ठीक है। मीन्स वॉल्यूम जो है वो फुल है, एक नॉर्मल जो है हमें Pulse फील हुई, बट वो ब्लड जो है वो क्या हुआ है, रिगर्जिटेट हो रहा है, तो हमें पूरी फील हुई, उसके बाद में हमें सडनली जो है Pulse में कोलैप्स देखने को मिले, तो उसको हम कहेंगे water hammer pulse, corrigon pulse या फिर collapsing pulse. A full volume pulse with collapse. जब भी रिगर्जिटेशन जब होता है, और कौन सा रिगर्जिटेशन हो, एरोटिक जब रिगर्जिटेशन होता है कि एरोटा में जो ब्लड आ गया था वो वापस चला जाए वेंट्रिकल में, ठीक है, तो उस समय जो आगे ब्लड आ गया था तो उससे प्रेशर बना था, तो अब वापस जब अगर वो ब्लड चला गया है, ठीक है, वेंट्रिकल में, तो जो प्रेशर बना था वो रिलीज होगा कि नहीं होगा, तो इसीलिए जो है कोलैप्स अपने को देखने को मिलता है। तो वाटर हैमर, कोली क्या कोरिगोन और कोलैप्सिंग Pulse जो है उसमें क्या होता है कि एक नॉर्मल जो बीट आती है, ठीक है, वो फुल वॉल्यूम की आती है, बट एरोटिक रिगर्जिटेशन होने के कारण से जो है वापस से कोलैप्स अपने को देखने को मिलता है, तो उसको हम कहते हैं वाटर हैमर Pulse. नेक्स्ट है पल्स अल्टरनेट, नाम से ही है अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव का मतलब है एक के बाद एक, कि एक जो Pulse होगी वो स्ट्रॉन्ग होगी और एक Pulse क्या होगी, वीक होगी। एक Pulse जो है वो होने वाली है स्ट्रॉन्ग और एक Pulse होगी क्या, वीक। रिदम नॉर्मल है, इंटरवल पे बराबर आ रही है, बट एक वीक आ रही है और एक स्ट्रॉन्ग Pulse अपने को फील हो रही है, जैसे कि अपने को हार्ट ब्लॉक या लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर या डिजिटल टॉक्सिसिटी में ऐसा देखने को मिलता है कि एक Pulse जो है वो फुल वॉल्यूम से आ रही है और दूसरी जो Pulse है वो क्या होगी, उसका वॉल्यूम कम है। ठीक है, एक स्ट्रॉन्ग होगी तो दूसरी क्या होगी, वीक होगी, तो इसको हम कहेंगे पल्स अल्टरनेट। ठीक है, अल्टरनेटिव Pulse चल रही है, strong weak strong weak strong weak. Next है साइनस एरिथमिया। ठीक है, नाम से ही है साइनस, साइनस का मतलब होता है नॉर्मल, कि एरिथमिया तो है बट हार्ट रेट जो है वो उसकी ठीक है, नॉर्मल है। तो देखो रैपिड इंस्पिरेशन के जो है Pulse जो है वो हमें रैपिड फील होती है ड्यूरिंग और ड्यूरिंग सिर्फ और सिर्फ क्या है, इंस्पिरेशन के टाइम पे। ठीक है, साइनस रिदम देखने को मिलती है एक बार रैपिड, ठीक है, ये होगा कब, इंस्पिरेशन में, और स्लो कब देखने को मिलेगी, एक्सपिरेशन में। कि एक्सपायरेशन जब हम करेंगे, जब जो है एक व्यक्ति जब इंस्पिरेशन मीन रेस्पिरेशन कर रहा है तो इंस्पिरेशन जब करता है तो हार्ट जो Pulse जो है थोड़ी सी फास्ट महसूस होती है, जब वो एक्सपिरेशन कर रहा है तो स्लो महसूस होती है, उसको हम कहेंगे साइनस एरिथमिया। नेक्स्ट है थ्रेडी, ठीक है, मीन्स बहुत ही महीन धागे के समान, महीन वायर के समान, वायरी या फिर वीक Pulse, नाम से ही है वीक Pulse है। ठीक है, कि मीन्स वॉल्यूम जो है वहाँ पे क्या होने वाली है, कम रहेगी। जब भी जैसे कि हाइपोवोल्यूमिया का केस है या शोक का कंडीशन है या फिर डिहाइड्रेशन वाली जो सिचुएशन जब भी होगी तो हमें जो है वीक जो है Pulse जो है वो महसूस होगी, जहाँ पे वॉल्यूम जो है उसका फुल नहीं होगा। ठीक है, बहुत ही बहुत अगर अच्छे से अगर आप महसूस करेंगे तब जाके वो महसूस होगी, इतनी वीक Pulse महसूस होती है, तो उसको हम कहते हैं थ्रेडी, वायरी या फिर वीक Pulse.
नेक्स्ट Pulse है अपनी बाईजेमिनल। बाईजेमिनल जो Pulse है वो क्या है, देखो बाई का मतलब है दो, ठीक है। इर्रेगुलर रिदम, रिदम जो है वो इर्रेगुलर है, in which every other beat come earlier, ठीक है, कि बीट जो है वो जल्दी आ रही है, एवरी अदर एक के बाद जो दूसरी बीट जो है वो जल्दी आ रही है, मीन्स इंटरवल जो है वो बराबर नहीं है। फॉर एग्जांपल एक बीट जो है वो पॉइंट नाइन सेकेंड की आई है, एक बीट जो है वो पॉइंट सेवन की आई है, फिर जो है पॉइंट नाइन होगा, फिर जो है वो क्या होगा पॉइंट सेवन होगा। तो ए, एक बीट के बाद दूसरी बीट जो है वो जल्दी आती है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मायोकार्डियल इंफ्राक्शन में और डिजिटल टॉक्सिसिटी में देखने को मिलता है, जिसको हम कहते हैं बाइजेमिनल Pulse, ठीक है। नेक्स्ट है Pulse पैराडॉक्सल, ठीक है, कि पैराडॉक्सल Pulse क्या होती है, pulse feel weaker during inspiration, कि इंस्पिरेशन के टाइम पे जो है Pulse जो है अपने को वीक महसूस होती है। इंस्पिरेशन के टाइम पे Pulse जो है वो क्या होती है, वीक महसूस होती है। ये ऐसा देखने को मिलता है कब, जब कार्डियक डैमेज होता है। कार्डियक डैमेज वाले केस में जो है हमें पैराडॉक्सल Pulse जो है वो देखने को मिलती है। नेक्स्ट है असेसमेंट ऑफ the Pulse, की Pulse जो है हम कैसे कैसे चेक कर सकते हैं। तो Pulse चेक करने के दो मेथड हैं, पहला है पाल्पेशन, दूसरा है अस्कल्टेशन। कि या तो हम पाल्पेट कर लें या फिर डायरेक्टली हार्ट पे जो है स्टेथोस्कोप रख के हम चेक कर लें कि जो है Pulse कितनी है। तो देखो Pulse जो है पाल्पेशन के द्वारा हम चेक करते हैं, तो हम या तो दो फिंगर जो हैं वो मेथड काम में लेते हैं या फिर थ्री फिंगर मेथड काम में लेते हैं। टू फिंगर मेथड या फिर three finger method. Two finger में अपनी इंडेक्स और मिडल फिंगर हो सकती है या फिर मिडल और ये हो सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो हम चेक कर सकते हैं। और थ्री फिंगर में ये तीनों जो है फिंगर, इंडेक्स, मिडल और रिंग फिंगर जो है उन तीनों से हम फील कर सकते हैं एक Pulse. तो ये पाल्पेशन में हम काम में लेते हैं। बट क्या never use thumb for the pulse palpation, लेकिन जब भी हम Pulse पाल्पेट कर रहे हैं तो थंब जो है उसको यूज नहीं लेना है, क्योंकि थंब में खुद में आर्टरी होती है, तो पल्सेशन जो हमें फील होती है, ठीक है, पाल्पेशन के टाइम में जो हमें फील होगा तो वो जो है प्रॉपर नहीं होगा। तो इसीलिए हमें या तो टू फिंगर मेथड काम में लेना है, या तो इंडेक्स या मिडल, या फिर मिडल या रिंग फिंगर, या फिर हमें जो है थ्री फिंगर मेथड जो है वो हम काम में ले सकते हैं। नेक्स्ट है हम अस्कल्टेशन के द्वारा हम चेक कर सकते हैं। हमने पाल्पेशन पढ़ लिया, ठीक है। पाल्पेशन जो है फिंगर्स के द्वारा हम कहीं पे भी कर सकते हैं, जो भी हमने कॉमन साइट पढ़ी थी, चाहे वो टेम्पोरल हो, चाहे वो कैरोटिड हो, चाहे वो फिमोरल हो, ब्रैकियल हो, ठीक है। अब आ गया है क्या auscultation, means using the stethoscope जो है हम डायरेक्टली जो है मिट्रल एरिया पे, अपेक्स एरिया पे जो है स्टेथोस्कोप रखेंगे और जो है अस्कल्टेशन के द्वारा हम जो है Pulse का पता लगाएंगे। तो देखो स्टेथोस्कोप में जो है बड़ा जो पार्ट होता है डायफ्राम जो होता है, डायफ्राम के द्वारा हम चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हमें हाई पिच साउंड हमें सुनने को मिलती है, या फिर जो पीछे जो छोटा पार्ट होता है बेली जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसके द्वारा जो है हम सुन सकते हैं अगर हाई पिच साउंड हमें सुननी है तो। तो सब यहाँ पे अगर हम जो भी साउंड सुनते हैं वो हम होती है कौन सी, Apical pulse जो है वो हम फील करते हैं, ठीक है, लिसन करते हैं। और ये कहाँ होता है, ओवर द अपेक्स और मिट्रल एरिया। और मिट्रल एरिया मैंने बता दिया था अभी कि अडल्ट में जो है वो कौन सा होगा, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। इन्फेंट में कौन सा होने वाला है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस जो है। तो अडल्ट में जो है, अडल्ट में कौन सा है, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस जो है मिड क्लेविकुलर लाइन, वो अपना अपेक्स एरिया होगा, मिट्रल एरिया होगा, वहाँ डायरेक्टली जो है हम रखेंगे स्टेथोस्कोप और जो है Pulse का पता लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है इन्फेंट, कि इन्फेंट जो हैं वहाँ पे हम अस्कल्टेशन कैसे करते हैं, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में करते हैं, मिड क्लेविकुलर लाइन पे ही, ठीक है। अब बात आती है प्रेगनेंसी की, तो प्रेगनेंसी जो है, प्रेगनेंसी में भी फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे ही करते हैं, but 2.5 centimetre lateral to the mid clavicular line, ठीक है, क्योंकि प्रेगनेंसी में जब यूट्रस ग्रो करता है, ठीक है, तो जो है वो हार्ट को थोड़ा सा डिस्प्लेस करता है, उस वजह से जो है हमें फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे ही सुनना है, क्योंकि डायफ्राम जब थोड़ा उठ जाता है तो हमें जो है फिफ्थ, ये मत कहना कि जो है प्रेगनेंसी अडल्ट में हुई है वो अडल्ट लेडी है तो हम फिफ्थ में करेंगे, नहीं, वहाँ पे हम क्या करेंगे, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस जो है और थोड़ा सा कहाँ पे lateral to the mid clavicular line और कितना 2.5 सेंटीमीटर हम जो है चेक करेंगे। तो फॉर एग्जांपल ये मान लो कि ये अपना क्लेविकल है, ये रिब वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ठीक है। तो ये फर्स्ट जो है अपना क्या हो गया, इंटरकोस्टल स्पेस हो गया, ये सेकंड हो गया, ये वाला थर्ड हो गया, ये वाला फोर्थ हो गया। तो अगर ये क्लेविकल थी तो इसका मिड ये हो गया, ठीक है, तो इससे भी 2.5 सेंटीमीटर दूर। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमें क्या करना है, जो है स्टेथोस्कोप रखना है और Apical pulse check करनी है, किसमें, प्रेग्नेंट वुमन में। अब देखो हमने पूरा Pulse पढ़ लिया है, तो Pulse जो है जब भी हम चेक करते हैं तो हम हमेशा क्या करते हैं कि जब भी हम फील करते हैं और हमें ये लगे कि हाँ ये जो इंटरवल जो आ रहा है, मीन्स रिदम जो है वो रेगुलर है, ठीक है, तो हम ओनली 30 सेकंड तक टाइम बचाने के लिए 30 सेकंड तक हम जो हैं वो कैलकुलेट करते हैं कितना Pulse आ रहा है और उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं दो से, ठीक है। लेकिन अगर हम Apical pulse अगर हम चेक कर रहे हैं, ठीक है, तो Apical pulse या अगर Pulse जो है वो इरेगुलर है, चाहे वो कोई भी साइड की हो, ठीक है, तो हम करते हैं पूरा एक मिनट तक काउंट करते हैं और जो Pulse आती है उसको हम नोट करते हैं। तो इरेगुलर Pulse चाहे वो कोई भी साइड की हो, चाहे वो कोई भी मेथड हो, ठीक है, चाहे हम अस्कल्टेशन कर रहे हों, चाहे हम पाल्पेशन कर रहे हों, इरेगुलर Pulse है तो फुल वन मिनट काउंट करेंगे। और साथ में अगर Apical pulse यूज जो है अगर हम चेक कर रहे हैं, ठीक है, चाहे वो पाल्पेशन के थ्रू कर रहे हों चाहे हम अस्कल्टेशन के के थ्रू कर रहे हों, तो भी एक मिनट तक हमें चेक करना है। लेकिन जब Pulse रेगुलर है, Pulse रेगुलर है छोड़ के किसको, Apical pulse को, चाहे वो टेम्पोरल साइट हो, चाहे वो कैरोटिड हो, ब्रेकियल हो, चाहे फिमोरल हो, पॉप्लिटियल हो, चाहे डोर्सल पेडिस हो, कोई सी भी Pulse हो, अगर वो रेगुलर है छोड़ के किसको, Apical pulse को, अगर वो रेगुलर है तो हमें 30 सेकंड तक Pulse जो है वो चेक करनी है और उसको मल्टीप्लाई कर देना है किससे, दो से, तो अपना जो है वैल्यू आ जाएगा नॉर्मल। फॉर एग्जांपल जैसे कि यहाँ पे जो है फोर्टी आया है, अपना तीस सेकंड में रेगुलर था तो उसको दो से गुणा कर दिया तो कितना होगा, अस्सी बीट पर मिनट। फॉर एग्जांपल जैसे अडल्ट में कर रहे हैं तो ठीक है। तो ये आज का अपना टॉपिक था। Thank you, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।